Hello guys, welcome back in my YouTube channel. आज के वीडियो में हम एक maze goal android app create करेंगे, जो कि एक गेम टाइप एप्लीकेशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इस एप्लीकेशन को क्रिएट करते हैं।
You're a superhero.
तो यहाँ से अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे आ जाएंगे, हमारा android studio है, आपको ओपन कर लेना है अपने android studio को। इसके बाद आपको इसका जो Source code है, इसके लिए आप हमारे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको Source code एक जिप फाइल में मिल जाएगा, आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे राइट क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो जैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे उसके बाद इसको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा हमारा Source code. इस पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे विनरार सॉफ्टवेयर से आप इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, एक्सट्रैक्ट फाइल का ऑप्शन मिलता है और ओके पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा सोर्स। ओके, इसको जैसे आप यहाँ से ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे दो फाइल मिलती है, एक डॉक्यूमेंटेशन की और इसका एक Source code का। तो यहाँ पे इसको ओपन कर लेते हैं। डॉक्यूमेंटेशन में यानी कि इसमें आपको सारा स्टेप मिल जाएगा कस्टमाइजेशन का, कैसे एप्लीकेशन को कस्टमाइज़ करते हैं। तो अगर इस एप्लीकेशन का अगर डेमो देखना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इसका डेमो देख सकते हैं क्रिएट करने से पहले। ओके, तो इसका जो Source code है, आपको सिर्फ Source code आपको यहाँ से मिल जाएगा। इसका जो पाथ है, सिंपली इसके पाथ को आपको कॉपी कर लेना है। जहाँ पे भी आप Source code को रखना चाहते हैं अपने Source code को रख सकते हैं किसी भी फोल्डर के अंदर, बस आप डेस्कटॉप पे मत रखिए, बाकी कहीं पे भी रख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे इसका जो लोकेशन यहाँ पे आ जाता है, जहाँ पे भी आपने रखा हुआ है Source code को, इसका लोकेशन आपको फाइंड आउट करके यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो Source code होगा यहाँ पे आपके android studio में इंपोर्ट हो जाएगा। तो बहुत सारे लोग इसको यहाँ पे इंपोर्ट करते टाइम बहुत सारी गलती कर देते हैं कि प्रॉपर तरीके से इंपोर्ट नहीं कर पाते हैं, स्टेप को फॉलो नहीं करते हैं और थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है जिससे कि उनकी जो फाइल होती है वो मिसिंग हो जाती है बहुत सारी फाइल्स। तो इस वजह से आप सही से आप करेंगे तो कोई इशू नहीं आएगा। और यहाँ पर आपका नेट का जो स्पीड हो वो अच्छा खासा हो, क्योंकि अगर अच्छा नेट रहेगा तो ही आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। अदरवाइज़ यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना होता है आपको, जब तक इंपोर्ट हो रहा है आपको कोई भी स्टेप नहीं करना है इसके अंदर। ओके, तो यहाँ से हमारा जो Source code है यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है सक्सेसफुली। हो सकता है ये आपका टेन टू ट्वेंटी मिनट भी लग सकता है, क्योंकि अगर फर्स्ट टाइम आप कर रहे हैं तो टाइम लगता है, क्योंकि इसमें डॉट ग्रेडल और डॉट आइडिया का जो फाइल होता है वो आपके android studio के अकॉर्डिंग ही डाउनलोड होता है इस एप्लीकेशन में। तो इसलिए यहाँ पे जो टाइम होता है यहाँ पे लग जाता है और उसको डाउनलोड करने में भी काफ़ी सारी यहाँ पे प्रोसेसिंग होती रहती है। तो आपका जब कंप्लीट हो जाएगा सारा सिंक्रोनाइजेशन, तो मैंने वीडियो को थोड़ा सा पॉज किया हुआ था, इस वजह से आपका जो भी यहाँ पे हमारा जो इंपोर्ट है वो यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे जल्दी से हो गया। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना जब तक ये आपका इंपोर्ट नहीं हो जाता है। ओके, इंपोर्ट हो चुका है। इंपोर्ट होने के बाद आपको यहाँ पे इसको ओपन कर लेना है बिल्ड डॉट ग्रेडल वाले फाइल को। जैसे आप यहाँ से ओपन करते हैं, यहाँ पे आपका जो वर्जन कोड है तो वर्जन कोड आप देख सकते हैं। स्टार्टिंग का फर्स्ट टाइम है तो आप वो नहीं रहने दीजिए, अगर चेंज करना चाहते हैं वहाँ पे कर सकते हैं।
इसके बाद ऐप वाली फाइल है, आप देख सकते हैं सारी फाइल आपका सक्सेसफुली आ जाता है। अगर वो सब जो पैकेज नेम है एक ही लाइन में आता है, लाइक इस तरह से कॉम्पैक्ट फॉर्म में कुछ इस टाइप का, तो इसके लिए आपको सिंपली इस पर सेटिंग में जाएंगे, इसको कॉम्पैक्ट कर देंगे, यानी कि उस पर अनटिक जब कर देंगे तो आपका कुछ इस टाइप का पैकेज नेम आ जाएगा लाइन बाय लाइन। तो आपको चाहिए कि यहाँ पे लाइन बाय लाइन रहे, क्योंकि ऐसे रहेगा तभी आप पैकेज नेम चेंज कर पाएंगे। तो यहाँ सब ओपन कर लेते हैं कोई भी एप्लीकेशन play store का। ये आपको फाइंड आउट करने के लिए कि आपका जो भी पैकेज नेम आप चूज़ कर रहे हैं वो पैकेज नेम यूनिक है या नहीं। तो कोई भी एप्लीकेशन क्रिएट आप कर रहे हैं तो उससे पहले आप पैकेज नेम चूज़ कर लीजिए कि आपने जो पैकेज नेम लिया है उससे कोई भी एप्लीकेशन तो नहीं है अवेलेबल play store पे आपके। तो इस तरह से आप यहाँ पे चेंज कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिया है com dot app dot maze. तो इस पैकेज नेम से कोई भी एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं है play store पे, यानी कि इस इस पैकेज नेम को हम यहाँ से ले सकते हैं अपने एप्लीकेशन में। तो इस तरह से आप फाइंड आउट कर लीजिए जब भी आप एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हैं तो। तो बस इसी एप्लीकेशन के लिए नहीं है, आप कोई भी सारे एप्लीकेशन पे अप्लाई होता है। तो बेटर यही रहे कि आप सारे स्टेप जो भी आपको बेसिक स्टेप है वो क्लियर रहे सारे कॉन्सेप्ट, तो सही रहता है। तो यहाँ से हमारा पैकेज नेम चेंज हो गया। फिर ऐप फिर से आपको नीचे वाले पे भी वही काम करना है, उस पर गेम पे क्लिक करना है, रिफैक्टर, रीनेम एंड यहाँ पे जो नेम है चेंज कर देंगे यहाँ पर भी। तो यहाँ पे हमारा मेज है और यहाँ पर रिफैक्टर पर क्लिक कर देंगे तो हमारा जो पैकेज का नेम होगा यहाँ से चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप पैकेज नेम चेंज कर लेंगे। चेंज होने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी है, तो एप्लीकेशन आईडी की जगह पे भी आपको अपना ओरिजिनल पैकेज नेम यहाँ पे ऐड कर देना होता है। इसके बाद सिंक नाउ पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो प्रोजेक्ट होगा यहाँ पे सक्सेसफुली सिंक्रोनाइज हो जाएगा, यानी कि आपका पैकेज नेम चेंज हो चुका है। इस तरह से आपका फर्स्ट स्टेप जो है कंप्लीट हो गया है। उसके बाद से मैनिफेस्ट डॉट एक्स एम एल में यहाँ पे आते हैं। जो एप्लीकेशन की आईडी है, यानी कि आपका Admob का एप्लीकेशन की आईडी है, तो Admob का एप्लीकेशन आईडी आप यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा अपनी original application ID play store पर पब्लिश करने से पहले। फिर यहाँ पे लेआउट वाली फाइल में आपका जो भी लेआउट है यहाँ पे आपको मिल जाती है। फिलहाल इसमें अभी कुछ नहीं करना है, जो बेसिक स्टेप है वो सारे स्टेप हम आपको बताएंगे। यहाँ पे डिजाइनिंग वाली पार्ट होती है, यानी स्प्लिटिंग वाली पार्ट भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद से आपका जो है इसको आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं फ़िलहाल। और यहाँ पे जो आइकन है, यानी मीप मैप के अंदर जो आइकन है, आप इसको चेंज करना चाहते हैं, इस पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक, न्यू पे जाएंगे, इमेज एसेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फोल्डर का एक आइकन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी, जो इसका इमेज है, लोगो है, आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप रखना चाहते हैं। पहले आप बना लेंगे, उसके बाद आप यहाँ से इमेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। और एक और चीज़ और बता देते हैं कि मैंने एक बेसिक वीडियो बनाया हुआ है android studio का, तो आप उस वीडियो को देख लीजिए, जिससे कि आपका जो स्टेप होगा android का बेसिक स्टेप वो आपका क्लियर हो जाएगा। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आई का बटन पे भी आप देख सकते हैं।
ओके, तो यहाँ पे जो स्ट्रिंग डॉट एक्स एम एल में है, यहाँ पे जो एप्लीकेशन का नेम है आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे बैनर आईडी है तो बैनर आईडी आप यहाँ पे लगा लीजिए और यहाँ पे इंटर्शियल आईडी लगा लीजिए अपना ओरिजिनल आईडी। और यहाँ पे आपको अपने AdMob की पब्लिशर आईडी है, यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको नीचे मिल जाएगा प्राइवेसी पॉलिसी और बाकी सारा जो डिटेल है, यानी कि आपका मेल आईडी, वो भी आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। फिर यहाँ पे कलर है, एप्लीकेशन का कलर अगर आप चेंज करना चाहते हैं यहाँ से आप कलर को भी चेंज कर लेंगे, इसका कोड आप दे देंगे तो यहाँ पे चेंज हो जाता है कलर। फिर प्राइवेसी पॉलिसी है तो यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी ऑलरेडी बना के दिया गया है, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हैं। Index dot H T M L इसको आप कुछ मत कीजिए, जैसा उसको ऐसे रहने दीजिए। फिर यहाँ पे जो जावा वाली फाइल की कोड है इसको आप यहाँ से देख सकते हैं, फिलहाल इसमें भी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो यहाँ से हमारा हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है और यहाँ पे बिल्ड डॉट ग्रेडल है, इसको आप यहाँ से देख सकते हैं। और एक चीज़ और, यहाँ पे अगर इमेज को चेंज करना चाहते हैं लोगों को, उसको आप कैसे चेंज करेंगे वो भी हम आपको बताते हैं। यहाँ पे आपको Source कोड के अंदर आ जाएंगे और यहाँ पे आर ई एस के अंदर आपको ड्रॉएबल फोल्डर मिल जाएगा। इस ड्रॉएबल फोल्डर के अंदर जो इमेज है आप यहाँ से इमेज को चेंज कर लेंगे। तो चेंज कैसे करते हैं, इसका जो नेम है, नेम आपको सेम रखना होता है और जो साइज़ है यानी कि इसका अगर पाँच सौ बारह है, पाँच सौ बारह है या फिर दो सौ, दो सौ है, जितना भी साइज़ है आपको सेम ही इमेज क्रिएट करना है, न्यू इमेज, और उस इमेज से रिप्लेस कर देंगे तो आपका जो इमेज होगा वो चेंज हो जाएगा। इस तरह से जो इमेज होगा आपको चेंज कर लेना होगा ड्रॉएबल फोल्डर के अंदर से। तो हमारा बेसिकली सारा काम जो है कि कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हम इस एप्लीकेशन को अब चेक करेंगे। यहाँ पे पहले बाकी सबको मिनिमाइज़ कर लेते हैं। इसको अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में इसका जो डेमो है play store पब्लिश करने से पहले इसका डेमो अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इसका बिल्ड ए पी के आप जनरेट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे इस play store पे मतलब कि अगर आप रन करके देखना चाहते हैं इसी अगर इमुलेटर में तो भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे बिल्ड ए पी के है यानी कि बिल्ड बंडल है, यहाँ पे बिल्ड ए पी के पे क्लिक कर देंगे तो आपका एक डेमो ए पी के यहाँ पे आपका जनरेट होके आ जाएगा। यहाँ पे हमारा प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे बिल्ड को जैसे ओपन करते हैं यानी सारी प्रोसेसिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और एक चीज़ और, यहाँ पे जो लॉग कैट लिखा हुआ है बिल्ड के बगल में, तो वहाँ पे आप वहाँ पे ओपन करेंगे लॉग कैट को, तो लॉग कैट में आपका सारा स्टेप लिखा रहता है कि जब प्रोजेक्ट को रन कराते हैं यानी कि इमुलेटर में रन, रन कराते हैं तो वहाँ पे लॉग कैट में सारे अगर कुछ एरर आता है तो वहाँ पे आपका शो हो जाता है। तो इस तरह से आप फाइंड आउट कर लीजिए अगर कोई एरर आता है किसी भी एप्लीकेशन में तो लॉग कैट में आपका एरर शो होके आ जाता है। तो यहाँ से इमुलेटर को एक बार हम यहाँ से सिंक्रोनाइज कर लेते हैं, यानी कि इसको एक बार फिर से कोल्ड बूट नाउ कर लेते हैं, तो आपका जो इमुलेटर होगा रीस्टार्ट हो जाता है। अगर आपका इमुलेटर प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा है तो आप एक बार रीस्टार्ट कर दीजिए, यानी कि कोल्ड बूट नाउ जब कर देते हैं तो आपका इमुलेटर होता है एक बार रीस्टार्ट हो जाता है और प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। तो मैंने इसको कोल्ड बूट नाउ एक बार कर लिया और आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्ड ए पी के हमारा जनरेट होके आ चुका है।
इसके लिए आपको ओपन करने के लिए आपको सिंपली लॉग कैट पे क्लिक कर देना है। सॉरी, यहाँ पे जो इसका लोकेशन है लोकेट पे क्लिक कर देना होता है। और लोकेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी ए पी के आपका जनरेट हुआ है आप उसको मोबाइल फ़ोन में ले लीजिए और उसके बाद रन करके चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। ओके, तो ये तो हो गया हमारा डेमो ए पी के। उसके बाद हमारा जो इमुलेटर यहाँ पे रीस्टार्ट हो रहा है, इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, आपको वेट कर लेना होता है। तो रीस्टार्ट हो चुका, अब इसको हम यहाँ पे रन पे क्लिक कर देंगे तो हमारा जो इमुलेटर होगा यहाँ पे रन होना स्टार्ट हो जाएगा हमारा एप्लीकेशन। इसके बाद यहाँ पे लॉग कैट को जब जब आप ओपन करेंगे तो इमुलेटर में जितनी भी प्रोसेसिंग हो रही होगी वो सब कुछ वो आपको वहाँ पे लॉग कैट के अंदर दिखा देगा। तो अगर कोई एरर आता है आपके एप्लीकेशन में, किसी भी एप्लीकेशन में, तो आप यहाँ पे रन करेंगे अपने ऐप को और उसके बाद लॉग कैट में देखेंगे तो वहाँ पे जो एरर होगा बेसिक एरर्स, लाइक अगर कुछ ऐप होते हैं वहाँ पे आपका फेल हो जाता है, ओपन नहीं होता है ऐप, तो उसमें क्या एरर आ रहा है तो पहले आपको वो फाइंड आउट करना ज़्यादा ज़रूरी होता है। लॉग कैट से आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि उसमें मेन एरर कहाँ पे है और क्या एरर है, तभी आप सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो होप सो कि आपको स्टेप समझ में आ गए होंगे। फिलहाल हमारा जो एप्लीकेशन है रन हो चुका है। यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल आपका 200 यहाँ पे आपका लेवल्स है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लेवल है। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आप प्ले करेंगे और ये भी काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे हम ओपन करेंगे और इसको कैसे प्ले करना है, लाइक यहाँ पे दिखा रहा है कुछ ऊपर जाएगा और ऊपर जाने के बाद इसका जो गोल है यहाँ पे जो सेंटर में एक गोल सर्कल टाइप बना हुआ है वहाँ पे उसको पहुँचाना है। तो यहाँ पे इसको यहाँ से प्ले करेंगे तो फर्स्ट लेवल है, फर्स्ट लेवल यानी कि बहुत ही सिंपल लेवल है। ऐसे ऐसे आपका फर्स्ट लेवल कंप्लीट हो जाएगा, फिर सेकेंड लेवल स्टार्ट होगा, फिर थर्ड लेवल और फोर्थ लेवल, ऐसे ही यहाँ पे लो टू हार्ड लेवल तक पहुँच जाएगा। तो इसके बाद इसको आप प्ले करेंगे और इसमें जो आपका ऊपर जो है आप देख सकते हैं बैनर एडमॉब का ऐड लगा हुआ है। तो यहाँ पे आप इसको अर्निंग कर सकते हैं अपने एडमॉब से, जो कि अर्निंग सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अगर कोई भी एप्लीकेशन आप क्रिएट करते हैं तो अगर आपकी अर्निंग नहीं होती है तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो आपको यहाँ पे एडमॉब का ऐड भी लगा हुआ है, आप यहाँ से अर्निंग भी कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन से, इस गेम से। ओके, तो यहाँ से इसका जो अगर वॉइस भी अगर आप म्यूट करना चाहते हैं तो आप इसका वॉइस भी म्यूट कर सकते हैं, या फिर अगर गेम अगर आपका गेम चल रहा है तो उसमें आप वॉइस भी रखना चाहते हैं तो आप उसको भी कर सकते हैं। इसके बाद से आपने कितना प्ले कर लिया है, कितना लेवल आपका हो चुका है वो भी आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हार्ड लेवल है यहाँ पे कुछ इस टाइप का ओपन होके आ जाएगा। तो फर्स्ट लेवल मैंने कंप्लीट कर दिया। सेकेंड लेवल पे अगर आपको जाना है तो सेकेंड लेवल जब आप फर्स्ट लेवल कंप्लीट करेंगे तो ही आपका सेकेंड लेवल का जो लॉक है ओपन होगा। ऐसे ऐसे करते करते टोटल आपका 200 लेवल्स है। इसमें और सारे लेवल्स पे इंक्रीज़ हो जाएगा कुछ टाइम के बाद, इसका अपडेट भी आपको मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट लेवल कंप्लीट हो चुका है, तो यहाँ पे जो लॉक है ओपन हो चुका सेकेंड लेवल के लिए। फिर ऐसे third level, fourth level up to 200 level, काफ़ी ज़्यादा लेवल्स है इसके अंदर। और इसके बाद इसका जो अपडेट भी है वो भी आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लेवल्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। फिर यहाँ पे होम पे क्लिक करेंगे तो इसका होम पेज ओपन हो जाएगा, यानी कि इसको प्ले करने के लिए ओपन हो जाएगा। कितना टाइम रिमेनिंग है वो लास्ट में आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पर प्ले करना है। होप सो कि आपको सारे स्टेप अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कैसे इसको प्ले करना है, कैसे इसको क्रिएट करना है और कैसे इसको कस्टमाइज़ करना है। तो अगर आपको इसको क्रिएट करने में कोई इशू आता है या फिर अगर आप चाहते हैं कि इस एप्लीकेशन को क्रिएट करवाना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर कोई भी एप्लीकेशन अगर आपको डेवलप करवाना है या फिर कोई वेबसाइट अगर आपको डेवलप करवाना है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.